नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Northeast Live और मुद्दा की संग के साथ स्टूडियो में मैं रंजीत। कोरोना के साथ हमारी जंग जारी है। CORONAVIRUS का कहर दुनिया के साथ साथ भारत में भी बढ़ता ही जा रहा है। देश में इस खतरनाक वायरस ने के ने अब तक कुल लगभग सत्ताईस हजार आठ सौ बयानवे मामले आ चुके हैं। इस बीमारी से छह हजार एक सौ पचासी लोग ठीक भी हो गए हैं या उन्हें अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। यह जानलेवा बीमारी देश में अब तक सरकारी आंकड़ों के अनुसार आठ सौ बहत्तर लोगों की जानें ले चुकी है। लॉकडाउन का पैंतीसवां दिन है। पूर्वोत्तर में हालात ठीक है। सर, असम सरकार ने 25 अप्रैल से लॉकडाउन में ढील देते हुए अंतर जिला परिवहन शुरू की है। अच्छी पहल है, पर उनका क्या जो अभी भी सरकारी सहायता से वंचित है और उन किसानों की सूद कौन लेगा जिनका सपना ही खेत में चूर-चूर हो गया है। असंगठित क्षेत्रों के मजदूर, कामगारों, छोटे व्यवसायों के लिए भी तो ठोस कुछ करना ही होगा। कहीं 35 दिन से घर में बंद नागरिक मानसिक रूप से कमजोर तो नहीं हुए रहे। इन मुद्दों पर चर्चा के लिए हमारे साथ उपस्थित है वरिष्ठ पत्रकार RAVI Shankar RAVI, हमारे साथ उपस्थित है ASHOK Bhattarai, अध्यक्ष है ये ASTC के, और हमारे साथ बहुत जल्द जुड़ जाएगी साइकोथेरेपिस्ट CHANDANA BHUYAN। आप सबका कार्यक्रम में स्वागत है। मैं अस-, मैं रवि जी से शुरू करता हूं। अ, पूर्वोत्तर में हालात अब तक सामान्य है, क्योंकि यहाँ की सरकार ने जो व्यवस्था की है उसका असर भी हमें देखने के लिए मिल रहा है। और असम में तो, अ, आधे से ज़्यादा मरीज ठीक हो चुके हैं और दो, अगले दो चार दिन में जो है उस, उनकी छुट्टी हो जाएगी। अगर कोई नया केस नहीं आता है तो हम कह सकते हैं कि असम जीरो लेवल पे आ जाएगा कोरोना पॉजिटिव के मामले में। इस बीच, अ, व्यवस्थाएं थोड़ी, अ, की जा रही है। वो जो लोग, अ, पिछले 35 दिनों से, 31-32 दिनों से या महीने भर से जो दूसरे जिलों में फंसे हुए थे, अ, परिवहन विभाग ने इसके लिए व्यवस्था की है और इस व्यवस्था में ये कई बातें उभर कर सामने आई है। हम इस पर चर्चा करेंगे और दर्शकों के लिए फ़ोन लाइन खोल दिया गया है। अगर उनकी कोई जिज्ञासा है या कुछ जानना चाहते हैं परिवहन को लेकर, खासकर जो, अ, ASTC ने शुरू की है उस पर, अ, अध्यक्ष ASHOK Bhattarai हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सीधे उनसे संपर्क कर सकते हैं। इस, इन 35 दिनों को रवि जी आप कैसे देख रहे हैं? क्योंकि धीरे-धीरे लग रहा है कि स्थिति सामान्य हो रही है, लेकिन कहीं ना कहीं हम एक ज्वालामुखी के ऊपर भी बैठे हुए हैं।
नहीं, निश्चित रूप से रंजीत आपने बहुत सही बात कही कि खतरा तो बना हुआ है, लेकिन उस खतरे के साथ-साथ यह भी दिख रहा है कि लोग अब इस माहौल में जो सिचुएशन एराइज हुआ है उसके साथ जीना भी लगभग सीख चुके हैं कि CORONAVIRUS से बचने के लिए हमको किन-किन तरीकों की ज़रूरत है। और अब आमतौर से लोग उसको मान रहे हैं और फॉलो कर रहे हैं। असम ही नहीं, पूरे देश में भी यही वजह है कि जो जिस गति से बीच में कोरोना के मरीज मरीज बढ़ रहे थे, अब वो वह गति अगर आप देखिए कुछ पॉकेट्स हैं कुछ राज्यों के, वहीं तक सीमित हो गया है। और अगर हम असम और पूर्वोत्तर की बात करें तो निश्चित रूप से हम एक राहत की सांस ले सकते हैं। और आ, मुझे तो लगता है कि जो ट्रेंड दिख रहा है कि अगर कुछ उस तरह का नया मामला नहीं आया तो लॉकडाउन समाप्त होते होते असम का जो लेवल है वो जीरो हो जाएगा। यहाँ पर कोरोना मरीजों के अभी शायद सात मरीज हैं, एक्टिव मरीज हैं।
जी।
लेकिन इस बीच में अब मुझे ये लगता है कि कुछ हद तक कुछ चीज़ों को खोलने की ज़रूरत है।
जी।
कोरोना का आतंक है, लोग डरे सहमे हैं, एक दूसरे से मिल बतिया नहीं पा रहे हैं, एक ये दो गज की दूरी प्रधानमंत्री के शब्दों में रखना है सभी को। बावजूद उसके एक कहीं ना कहीं एक बेचैनी, एक घबराहट और एक आर्थिक स्थिति जो बिगड़ रही है लोगों की, उससे एक चिंता भी बढ़ गई। इस बीच में निश्चित रूप से राज्य सरकार ने एक अच्छा फैसला किया। वह फैसला ये कि DIBRUGARH का कोई आदमी GUWAHATI में है, वो पूरी तरह से सेफ है, कहीं कोई दिक्कत नहीं थी उसको, वो पेशेंट भी नहीं है कोरोना का, लेकिन फंस गया इसलिए कि लॉकडाउन की वजह से आवागमन बंद हो गया। अब फैमिली DIBRUGARH में है, व्यक्ति यहाँ GUWAHATI में है या किसी कोई JORHAT में है तो कोई डीमो में है, इस तरह से तो ये जो खोल दिया गया तीन दिन के लिए और शायद अब इसको बढ़ाकर तीस तारीख तक कर दिया गया है, तो उससे अब लोगों का आना जाना, लोग अपने जगह पर अपने परिवार के पास जाने में की स्थिति में आ गए। और ASTC जिनके पास अपने साधन नहीं है, अपने वाहन नहीं है, उनके लिए ASTC ने ये व्यवस्था की। एक बहुत बड़ा फैसला। और इसके साथ एक चीज़ और भी, अभी भी मैं देख रहा हूँ कि कई ऐसे समूह हैं और कई ऐसे लोग हैं जो ज़रूरतमंद लोगों की मदद कर रहे हैं। अब जैसे ASTC बस स्टैंड की ही बात करूं, आज की बात, कल की बात मैं कर रहा हूं, कल मैं वहां पर था तो लोग काफ़ी देर खड़े हुए थे, अपनी बारी की प्रतीक्षा कर रहे थे। सबके पास खाने खरीदने के लिए पैसे थे, लेकिन आसपास खाना नहीं था दूर दूर तक।
जी।
तभी मैंने देखा एक अचानक आकर एक वैन लगी और लोगों को खाना परोसना शुरू किया। तो बाद में मुझे पता चला कि बिमल नाहटा की तरफ से ये व्यवस्था की गई है, जो हर दिन 1500 से 1600 लोगों को खाना खिला रहे हैं। तो अब देखिए ASTC ने एक पहल की, एक कुछ लोग और आकर उसकी मदद के लिए आ गए।
जी।
इस तरह से जिस तरह से लोगों ने एक दूसरे की परेशानियों को बांटा है, सरकार अपने स्तर पर कर रही है, लेकिन व्यक्ति के स्तर पर और समूह के स्तर पर जिस तरह से लोग आगे बढ़कर आए हैं एक दूसरे की मदद के लिए, आपने भी अपने किसी ज़रूरतमंद मित्र को मदद की होगी, मैंने भी अपने ज़रूरतमंद मित्र को मदद की है, क्योंकि वो खुलकर सामने नहीं जा सकता है अपने सोशल स्टेटस की वजह से, वो लाइन नहीं लगा सकता है।
जी।
ऐसे लोगों तक भी लोग आपस में मदद कर रहे हैं और मुझे लगता है कि यही मानवता है और यही इस समय की मांग है कि हम जितना एक दूसरे की मदद कर सकते हैं मानसिक रूप पर, आर्थिक रूप से, शारीरिक रूप से, मुझे लगता है करनी चाहिए और निश्चित रूप से हम लोग एक सही दिशा की तरफ आगे बढ़ रहे हैं।
जी हाँ, बिल्कुल, ये मानवता दिखाने की घड़ी है और इसमें जो है दिखावा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ज़रूरतमंदों की मदद करना हर हर एक का फ़र्ज़ होता है और ऐसे ही एक पहल SILCHAR से की गई है। कुछ दोस्तों ने मिलकर कुछ दोस्तों ने मिलकर एक समूह बनाया और ज़रूरतमंदों के बीच खाना बांट रहे हैं वो और उनकी मदद मदद की जा रही है। हम ज़रूर दिखाएंगे ये विजुअल्स जो SILCHAR से आई है। SILCHAR में एक तरह से अभी जो दोस्ती की बात कही जाती है वो दोस्ती सिर्फ आपस में नहीं, इस दोस्ती की परिसीमा को उन्होंने बढ़ाया है। लोगों की मदद की जा रही है, पुलिस वाले हो, चिकित्सक हो, पैरामेडिकल स्टाफ हो, सबकी वो मदद कर रहे हैं और ज़रूरतमंदों की मदद कर रहे हैं। हमारे साथ ASHOK BHATTARAI जुड़े हुए हैं। तीन दिन हो चुके हैं। ASTC ने जो पहल की है बेहद तारीफ़ काबिल है और इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ रही है। हमने जितनी खबर ली है आपके स्टाफ रात रात भर काम कर रहे हैं। चालीस पचास हज़ार एप्लीकेशंस आए थे आपके पास और आज की स्थिति क्या है?
हाँ, जब से ASSAM सरकार ने तीन दिन का पहले तीन दिन के लिए इंटर डिस्ट्रिक्ट ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस शुरू किया था, तो फिर 104 और ASSAM सरकार का जो लिंक शुरू किया गया था, जिनके पास अपना साधन नहीं है, अपना वाहन नहीं है, उनको एक ज़िला से दूसरा जगह जाने के लिए ये सुविधा मुहैया कराया गया था। तो इस इसको चलते फोर्टी वन थाउजेंड छः सौ फिफ्टी थ्री एप्लीकेशन वहाँ में डाला गया था।
जी।
तो फिर इसको लेके हम लोग ने जो भी एप्लीकेशन आया था वो डाटा को फिल्टर करके, उसको डाटा को एनालिसिस करके जो भी ज़्यादा ज़रूरतमंद है उनको पहुंचाने का जो प्रक्रिया है उसको हम लोग ने शुरू किया।
जी। जी।
तो फिर पहले दिन 25 तारीख को हम लोग ने लगभग छब्बीस सौ पैसेंजर को उस दिन, तो पहला दिन था इसलिए थोड़ा एक्सपेरिमेंट या सिस्टम को भी सही ढंग से चालू करना था, तो उस हिसाब से उस दिन हम लोग ने पहले दिन छब्बीस सौ करीब आदमी को घर पहुंचाया है या उनका जहां भी जाना था वहां पहुंचाया है।
जी, बिल्कुल।
उसके बाद कल हम लोग ने लगभग सात हज़ार छः सौ तीस आदमी को अपना अपना घर में पहुंचाया है। ये जो डाटा मैं बोल रहा हूँ ये ASTC का डाटा है।
जी।
इसका अलावा भी आपका जो स्थानीय स्तर पे जो जिला प्रशासन है, संगठित जो लेबर था, ऑर्गेनाइज लेबर लोग हैं या जो भी समूह है, उनको अपना अपना तरीके से वो लोग भी पहुंचा रहे हैं। उसके बाद बाद भी जो अपने ई पास या अपना वाहन से भी स्थानीय प्रशासन से पास लेके काफ़ी लोगों ने ट्रेवल किया है। लेकिन जो ASTC का डाटा है, ASTC के बाद मैं बता रहा हूँ, तो फिर आज हम लोग का था दस हज़ार का आसपास नागरिकों को अपना अपना स्थान में पहुंचाने का प्रोसेस हम लोग का आज के लिए था।
जी।
तो अभी रात तक आज का क्या डाटा होता है वो पता चलेगा। लेकिन इस बीच में मैं एक बात मैं अपना नागरिक या जो भी व्यक्ति ने ये जो ASSAM सरकार का लिंक या 104 से ट्रांसपोर्टेशन के लिए आवेदन किया हुआ था, रजिस्ट्रेशन किया हुआ था, अपना बस में सीट बुक कराया था, उनको मैं विनम्र से एक बार एक चीज़ में अनुग्रह करना चाहता हूँ कि कल का जो ऑपरेशन हम लोग का था, काफ़ी सारा बस को हम लोग ने कैंसिल करना पड़ गया कि वहाँ वो जो बस में हम लोग ने जिन जिन व्यक्ति को सीट बुकिंग किया हुआ था वो सारे व्यक्ति बस में जर्नी करने के लिए समय पे स्टेशन में नहीं आए।
जी।
तो उसके लिए क्या हुआ, जो भी ज़रूरतमंद लोग था जिसको ट्रेवल करना था उनको असुविधा हुआ। तो तो उसका काफ़ी कोई वजह हो सकता है। तो हम लोग ये बोलने बोलते हैं कि जिनको भी अभी ज़रूरी नहीं है ट्रेवल करना नहीं है या उनका ट्रेवल दूसरा तरीका से हो गया है, तो
जी।
सही बात।
उनको ताकि अपना जो ASTC का जो हेल्पलाइन नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है या हेल्पलाइन नंबर है या ASTC का, हाँ, सूचित करके सूचित कर देना चाहिए कि ताकि उनको जगह कोई भी ज़रूरतमंद लोगों को हम लोग वो सुविधा दे पाए, उनको सीट बुकिंग कर पाए, तो ताकि कि ज़्यादा से ज़्यादा नागरिकों को ये सुविधा मिले।
वहाँ उनको सूचित करनी चाहिए। आप जी हाँ। सुविधा मिल पाए। तो ASHOK BHATTARAI अध्यक्ष ASTC के, वो आप सबसे अनुरोध करें जिन्होंने बुकिंग किया और दूसरे वाहन अगर निजी वाहन के जरिए उनको उपलब्ध हो गया तो कम से कम ASTC में सूचित करें कि हम अपना बुकिंग कैंसिल कर रहे हैं, ताकि ज़रूरतमंद किसी और के लिए ये सेवा त्वरित गति से उन तक पहुंच सके।
बिल्कुल सही बात है।
क्योंकि हम कह नहीं सकते, 35 दिन बहुत लंबा समय होता है। अगर कोई दूसरे ज़िले में फंसा हुआ है, अपना घर जाना चाहता है, बहुत बहुत तरह की इमरजेंसियां होती है। हालांकि प्रशासन की ओर से मदद तो की जा रही है, मदद की जा रही है और पुलिस यहाँ तक कि दवा जो बहुत इमरजेंसी सिचुएशन के लिए जो दवाइयाँ हैं वो भी घर घर पहुँचा रही है। प्रशासन की ओर से, एनजीओज़ की ओर से राशन जिनकी जिन्हें ज़रूरत है उन तक पहुँचाई जा रही है और व्यक्तिगत तौर पर भी और सरकारी कर्मचारी भी इसमें मदद कर रहे हैं। लेकिन इस वक्त जो है जिन्होंने बुकिंग किया है, जिनको नहीं जाना है, उनके लिए बेहद ज़रूरी है कि अपना बुकिंग कैंसिल करें। इसके लिए सूचित करना होगा। आ, आ, बिल्कुल आपके लिए मुफ्त में ये सेवा ट्रेवल करने की सुविधा दी गई है। अगर आप प्राइवेट किसी बस में होते तो आप कैंसिल करने के बाद बार-बार वहाँ पे फ़ोन करते, कि मेरा बुकिंग कैंसिल हो गया, मुझे रिफंड दीजिए।
रिफंड के लिए।
यहाँ पे फ्री में मिल रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप उनको सूचित नहीं करें। अगर आप सूचित करते हैं तो किसी दूसरे ज़रूरतमंद को जल्द से जल्द ये सेवा उपलब्ध हो जाएगी। हमारे साथ साइकोथेरेपिस्ट चेतना भूइया, CHANDana BHUYAN, सॉरी CHANDana BHUYAN हमारे साथ जुड़ चुकी है, साइकोथेरेपिस्ट है और बहुत दिनों के बाद जुड़ी है वो। आ, उनसे भी बात करेंगे हम। कार्यक्रम में आपका स्वागत है। पैंतीस दिन का लॉकडाउन और लगभग आप भी लॉकडाउन की स्थिति में ही रही है, जहां तक मुझे सूचना मिली है। लोगों की मानसिकता पर इसका क्या असर पड़ा है, हर एज, हर एज के लोगों की अलग-अलग ज़रूरत होती है, होती है, अलग-अलग सोच होता है, इस पर बात करेंगे। रवि जी से मैं एक बार फिर जुड़ता हूँ। रवि जी, ये जो ASHOK जी बता रहे हैं कि बुकिंग करा लिया, अब नहीं जाने, नहीं जा रहे हैं या दूसरा वाहन उनको उपलब्ध हो गया है, कम से कम सूचित तो करना चाहिए।
नहीं नहीं, बिल्कुल, मुझे लगता है कि ASTC को ऐसी भी स्थिति नहीं है कि लोगों के पास कुछ भी नहीं है, एक टोकन अमाउंट रखना चाहिए। फ्री के चीज़ों का लोग मूल्य नहीं समझते हैं, भले ही वह अनमोल हो। इस तरह के माहौल में आपके लिए फ्री व्यवस्था आपके घर लौटने के लिए की गई है और आपने कहीं और मैनेज कर लिया है या कहीं और नाम से आपने बुकिंग कर लिया है और आप निकल गए, आपकी जगह पर एक ज़रूरतमंद आदमी जा सकता था। सिर्फ आपकी इस और इस मौस इस अवसर पर जहां पर एक एक सीट के लिए मारामारी हो रही है, लंबी लाइन लगी हुई है, लोग पहुंचना चाह रहे हैं, वहां पर मुझे लगता है कि ये सब जो एक मेंटालिटी है हम लोगों की कि फ्री की चीज़ों का हम मतलब नहीं समझते हैं और जब कैंसिल कराते हैं तो फिर हम रेलवे, चाहे बस टिकट हो या रेलवे का टिकट हो, स्टेशन की तरफ दौड़ते हैं, स्टैंड की तरफ दौड़ते हैं कि कैसे हो। एक चीज़ और मैं भट्टराई जी आपके ASTC को सैल्यूट इसलिए भी करता हूँ और इसलिए भी असम में ASTC का क्या महत्व है, मुझे याद है जब का का आंदोलन चल रहा था, हजारों लोग एयरपोर्ट पर और रेलवे स्टेशन पर फंसे हुए थे।
जी।
उस समय ASTC की बसों में स्कॉट करके लोगों को पहुंचाया गया था। और अभी लॉकडाउन के पहले भी जनता कर्फ्यू के दिन आपको याद होगा कितने लोग रेलवे स्टेशन पर और एयरपोर्ट पर फंसे हुए थे। वहां से ASTC की बसें उनको शहर के विभिन्न स्टेशन इलाके में ले जाकर वहां पर पहुंचाई गई है। तो ASTC इतनी सेवा कर रहा है असम के लोगों के लिए और इसीलिए लाल रंग की बस को भरोसे का बस भी कहा जाता है कि पैसेंजर हो या नहीं हो वो बस आएगी ज़रूर और समय पर खुलेगी। तो जब ASTC इतनी पहल कर रही है तो मुझे लगता है कि हम सारे लोगों को ASTC की भी मदद करनी चाहिए। जो ASTC की सुविधा है उसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लोगों तक मिले। आ, मैं एपी तिवारी जी से भी कई बार बात हुई है, और उनको भी मैं देखता हूँ कैसे क्या मैनेज करना है ASTC में, आप और तिवारी जी मिलकर किस ढंग से चला रहे हैं, चीज़ों को संभाले हुए हैं, तो निश्चित रूप से
रवि रवि आप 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 विश्वास नहीं करेंगे, अभी हम लोग का मैनेजिंग डायरेक्टर तिवारी साहब से लेके ट्रांसपोर्ट कमिश्नर सारा जो ऑफिसर लोग रात भर खाए खाना पीना छोड़ के ये काम में जुटे हुए हैं। तो फिर इस इस दौरान हम लोग को अगर पब्लिक से या पैसेंजर से थोड़ा सपोर्ट मिल जाए तो हम लोग सोचते हैं कि जो ऑक्यूपेशन का जो रेट है, जो बसों में एक तो देखिए एक बस में सोशल डिस्टेंसिंग या फिजिकल डिस्टेंसिंग के चलते एक बस में पंद्रह या सोलह पैसेंजर को ही हम लोग भेज पा रहे हैं।
सपोर्ट बिल्कुल बिल्कुल चाहिए।
उसके ऊपर अगर जो बुकिंग दिया गया है वहाँ भी अगर आपका 40 या 45 परसेंट पैसेंजर एबसेंट रहे तो किस हालत होगा, आप इस ये चीज़ आप देखिए।
बात
तो फिर इसीलिए हम लोग आदमी को हम लोग बोलते हैं, अनुग्रह करते हैं कि जिसका भी अभी ज़रूरी नहीं है ट्रेवल करना, जिसको भी जाना नहीं है, तो उनको हम लोग विनम्र से बोलते हैं जितना होता है जल्दी उनको हम लोग का जो हेल्पलाइन नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है, एक छोटा मैसेज वहाँ में डाल दीजिए, उनका बुकिंग जो है रजिस्ट्रेशन अपने आप कैंसिल हो जाएगा और जिसको भी ज़रूरी है उनको वो सुविधा मिलेगा।
वहाँ पर दे दिया जाए।
ताकि हम लोग ये चाहते हैं कि ये जो ज़रूरीकालीन स्थिति है इसमें ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग आदमी को सुविधा दे पाए। हम लोग सबने देख रहे हैं कि आज गवर्नमेंट ने दवाइयाँ पहुँचाने का, स्टेट के बाहर का लोगों को किस तरफ से मदद दे रहे हैं, फाइनेंशियल या हो दूसरे तरफ से। उसके बाद आपका जो कोटा में बंद हुआ लड़का लोग को जैसे ही अपना राज्य में लेके आए हैं, ताकि गवर्नमेंट ने सारी चीज़ जितना हो सकता है ये ज़रूरीकालीन स्थिति में पब्लिक को दिन रात करके कैसे होता है पब्लिक को सुविधा करना।
जी हाँ बिल्कुल ASHOK जी आप बिल्कुल सही कर रहे हैं। पब्लिक पब्लिक के सहयोग बहुत ज़रूरी है। पब्लिक अगर सहयोग करती है तो दूसरे लोगों को सुविधा होगी। ये एक लड़ाई है जो हम सब मिलकर लड़ रहे हैं और आपको एक मैसेज देना है कि मैं अपना बुकिंग कैंसिल कर रहा हूँ, साथ साथ दूसरे जो क्यू में है उनका नंबर लग जाएगा।
या
लेकिन ASHOK जी कुछ समस्याएँ भी है तकनीकी, जैसे बराक घाटी की बात करते हैं, बराक घाटी से GUWAHATI या ब्रह्मपुत्र घाटी में आना हो, ब्रह्मपुत्र घाटी से बराक घाटी में जाना हो, जो सुगम रास्ता है वो मेघालय से होकर वो मेघालय से होकर गुजरती है। और मेघालय के मुख्यमंत्री ने कुछ ही देर पहले हमारे जो वहाँ के संवाददाता है उन्होंने पूछा था ये सवाल कि क्या क्या असम सरकार की ओर से आपके आपके साथ संपर्क किया गया है, तो उन्होंने कहा कि आ, हम हमें हम वाहनों की आवाजाही की अनुमति दे रहे हैं, देंगे, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि वाहनों का जो नंबर है और वाहन में सफ़र करने वाला जो सरकारी कर्मचारी है किसी का कांटेक्ट नंबर देना होगा। पहले मेघालय के मुख्यमंत्री ने कॉनराड संगमा ने क्या कहा था मैं आपको सुना लेता हूँ।
They have they have communicated to us, and uh, we have agreed also to help them. Uh, but we have asked them to kindly send the list of the vehicles, the numbers of the vehicles, along with some contact numbers, so that we can coordinate the entire effort. Because if we simply say we'll allow, then there could be a lot of random vehicles also going, which may cause a bit of a concern for people. So the only thing which we have said and asked, requested the state government of Assam is to give us the list and the timings of the vehicles, when they'll be going, and some contact number so that they can be better coordinated.
ASHOK ji
सही सही बात आपने उठाया, ये चीज़ सही चीज़ है कि ताकि ये सुविधा लेके दूसरा गाड़ी भी वहाँ में घुस ना आए, उनका सोच भी सही है।
जी।
तो मुझे जहाँ तक मुझे जहाँ तक पता है कि ये सूची शायद दिया गया है, अगर नहीं भी है तो जैसे ही ये टॉक शो से मैं थोड़ा भी मुझे फुर्सत मिलेगा तो मैं अपना जो ऑफिसर है, मैनेजिंग डायरेक्टर है, अपना प्रिंसिपल सेक्रेटरी हेल्थ और ट्रांसपोर्ट कमिश्नर, सबको मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि जल्दी से जल्दी ये लिस्ट मेघालय सरकार को दिया जाए ताकि अपना जो पैसेंजर वहाँ से लेके आना है उनको सुविधा मिले।
जी। जी हाँ, बिल्कुल। आ, मैंने ये इसलिए बताया क्योंकि पहले दिन जो है बराक घाटी से लगभग तीन हज़ार लोग जो बॉर्डर के पास पहुँचे थे इधर आने के लिए, उनको काफ़ी तकलीफ़ें हुई थी, ये हमने News दिखाया था और लौट जाना पड़ा क्योंकि मेघालय सरकार ने उनको एंट्री करने नहीं दिया था।
सही सही बात, हाँ। सही बात।
लेकिन चूंकि कल भी 18 रात को 18 बसें बसें आई है उधर से, जहाँ तक मेरे पास सूचना है, और 18 बसें जो आई थी, ये सौभाग्य ही कहा जाएगा कि उनको ज़्यादा इंक्वायरी नहीं किया गया। लेकिन जब मेघालय के मुख्यमंत्री ने कह दिया कि हमें सूची चाहिए, बस का नंबर चाहिए, कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए, तो निश्चित तौर पर असम सरकार और एस टी
पहले पहले दिन के लिए वो थोड़ा कम्युनिकेशन में थोड़ा इधर उधर हुआ था, अब तो मुझे लगता है कि अभी होना नहीं चाहिए और कुछ भी है तो फिर हम लोग तुरंत इसको ठीक करेंगे।
जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल। जी। जी हाँ, बिल्कुल। और इस वक्त मैं सीधे बराक घाटी के SILCHAR में, SILCHAR से हमारे सहयोगी विक्रम सरकार के साथ जुड़ रहा हूँ। विक्रम इस वक्त ASTC परिसर में ही है और विक्रम हमारे साथ ASTC के चेयरमैन ASHOK BHATTARAI जुड़े हुए हैं। मेघालय के मुख्यमंत्री ने थोड़ी देर पहले कहा था कि उधर, उधर से बराक घाटी से और ब्रह्मपुत्र घाटी से जो भी वाहन मेघालय होकर गुजरेगी उसके उनका नंबर चाहिए उनको, और भट्टराय ने कहा कि हम जल्द ही उपलब्ध करा देंगे। वहाँ पे फिलहाल स्थिति कैसी है, कितने लोग जो है इधर आना चाहते हैं? विक्रम के साथ हम जुड़ेंगे। विक्रम, लॉकडाउन का 35वां दिन है और असम सरकार ने 25 तारीख से इंटर डिस्ट्रिक्ट मूवमेंट शुरू कर दी है। खासकर परिवहन विभाग जो है वो इसके, इसकी पहल कर रही है और ASHOK BHATTARAI अध्यक्ष है ASTC के, हमारे साथ जुड़े हुए हैं। वहाँ से कितना लोग आना चाहते हैं, क्या आपके पास कोई सूची है?
हाँ रंजीत, जैसा कि हम देख रहे हैं कि यहाँ पे हम लोग अभी ISBT SILCHAR में खड़े हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे लाइन है और 25 तारीख से यहाँ से लोग जो इंटर डिस्ट्रिक्ट जैसे BARAKVALLY वैली का जो बात था वो हो रहा था, SILCHAR से हाइलाकांदी, SILCHAR से KARIMGANJ, KARIMGANJ से हाइलाकांदी और करीम, हाइलाकांदी से SILCHAR, ऐसा आवाजाही चल रही थी। हालांकि कल से मेघालय सरकार ने भी एक सूची जारी कर दी है कि अगर बराक ब्रह्मपुत्र वैली से कोई BARAKVALLY आना चाहता है या BARAKVALLY से अगर कोई ब्रह्मपुत्र वैली जा, जाना चाहता है तो उनके पास जो प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स है वो उनके पास होना चाहिए। और हाँ, हमने एक सूत्रों से हवाले से ये बात भी की थी कि आ, मतलब मेघालय के जो पुलिस सूत्र से हमने बात की थी कल रात को ही, तो उन्होंने हमको यही कहा है कि अभी कोई फिलहाल प्रॉब्लम नहीं है, उनके पास जो जरूरी दस्तावेज है, जो पास है, उसमें प्रॉपर डिटेल्स होना चाहिए, तब असम गवर्नमेंट अपने प्रोसीजर के अनुसार मेघालय गवर्नमेंट को नाम, नंबर और पता पूरा दे देता है, तो उसको देखते हुए वो लोग इसको गाड़ी को छोड़ते हैं। रंजीत।
जी बिल्कुल, आप मेघालय के मुख्यमंत्री ने भी आज थोड़ी देर पहले यही मांग की थी और ASHOK BHATTARAI चेयरमैन है ASTC के, उन्होंने कहा कि जैसे ही ये टॉक शो खत्म होगा और जैसे ही उनको मौका मिलेगा ये, ये, ये मैसेज वो अपने आला अधिकारियों के साथ या विभाग को पहुंचाएगी, विभाग जल्द ही ये मुहैया करा देंगे। और वहाँ पे फ़िलहाल जो लॉकडाउन की स्थिति है, 35 दिन हो गए हैं, मैं आपसे ये जानना चाह रहा था कि कितने लोग हैं जो इधर आना चाहते हैं?
रंजीत, ये जो आंकड़ा है वो बताना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि हर रोज जैसे इस तीन दिनों में अभी तक सौ, छह सौ से भी ज्यादा लोग ऑलरेडी डिस्पैच कर दिए गए हैं। अभी भी यहाँ पे ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो धुबड़ी के हैं वो जा रहे हैं, जो गोलाघाट के हैं वो जा रहे हैं। हमारे साथ यहाँ पे जो डीएसपी है शिव प्रसाद कुमार जी, उनसे हम बात करेंगे, उनसे जानने की कोशिश करेंगे। सर, एक जानकारी चाहिए थी हमको, जैसे यहाँ से बराक घाटी से ऐसे कितने लोग हैं जो ब्रह्मपुत्र वैली में डिफरेंट डिफरेंट जगह में जाना चाहते हैं, ऐसा कोई नंबर है आपके पास?
ऐसे तो आज तो जा रहा है अभी तक।
मतलब कितने लोग होंगे ऐसा टोटल है आपके पास?
अभी तो GUWAHATI से कामरूप मेट्रो गया, अभी छह गाड़ी गया है, SILCHAR हाइलाकांदी एक गाड़ी गया है, SILCHAR धुबरी।
हम्म। और कितने बाकी हैं, ऐसा कोई, ऐसा कोई नंबर?
अभी असेसमेंट है, असेसमेंट है अभी GUWAHATI के लिए फिर और एक गाड़ी जाएगा, ये भी अरेंजमेंट हो रहा है।
जी हाँ, वो वाहनों की संख्या।
सो रंजीत, जैसे कि हम देख रहे हैं क्योंकि ये प्रोसीजर बहुत ही लंबा है।
विक्रम, मैं आपको थोड़ी देर के लिए रोकता हूँ, थोड़ी देर के लिए आपको रोकता हूँ। हमारे साथ एक कॉलर जुड़ी हुई है। आ, आप कहाँ से बोल रहे हैं और क्या जानना चाहते हैं या कोई आ, आ, क्या पूछना चाहते हैं आप?
मैं बोल रहा हूँ विमल केडिया तिनसुकिया से।
तो आप अपना टीवी का वॉल्यूम थोड़ा कम कर लीजिए, उसके बाद आप अपना सवाल कर सकते हैं।
हाँ। हाँ मैं तिनसुकिया से बोल रहा हूँ विमल केडिया। मैं एक हैंडीकेप पर्सन हूँ। मेरी मिसेज मेरे साथ है। हम लोग दोनों GUWAHATI जाना चाहता है। मेरा लड़का और बहू और बच्चा सब GUWAHATI में है। तो हमको वो साधन नहीं बैठ रहा है हमारा।
अच्छा, आप जो GUWAHATI आना चाहते हैं, इतनी ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई कि आप आना चाहते हैं? बीमार है या आपके यहाँ पे कोई आ, समस्या है यहाँ GUWAHATI में?
यहाँ यहाँ मेरे को रह, रहने की थोड़ी समस्या हो रही दो महीने से यहाँ मैं फंसा हुआ हूँ। मेरी सास सास की डेथ हो गई थी इसीलिए मैं आया था फिर मैं यहीं फंस गया।
सर
तो आपने 104 में संपर्क किया था?
हाँ किया था लेकिन मेरा वो लाइन मिला ही नहीं। दो दिन तक बहुत किया लेकिन लाइन नहीं मेरे को नहीं मिली फिर
जी, हमारे साथ
तो
वो फुल हो गई।
ASTC के अध्यक्ष ASHOK BHATTARAI जुड़े हुए हैं, वो आपके सवाल का जवाब देंगे, कैसे समाधान हो इसका।
हाँ हाँ बोलिए सर कैसे करूँ मैं?
तो हाँ हाँ वन ज़ीरो फोर में फ़ोन करने का, रजिस्ट्रेशन करने का समय अभी पार हो गया, तो ये तेईस तारीख तक था।
हाँ सर।
तो अभी आपका क्षेत्र का सर्कुल ऑफिसर या गांव बूढ़ा या डीसी ऑफिस में आप संपर्क करिए और डीसी ऑफिस के थ्रू जरिए हम लोग का कंट्रोल रूम में या हम लोग का GUWAHATI में आपका डाटा वो लोग भेजेंगे।
हाँ सर।
उसके बाद आपका यात्रा कैसे सुविधा होगा उसको उसको हम लोग व्यवस्था करेंगे। और ये तीस तारीख तक ये सुविधा है, तो आज आप आप जितना होता है आप जल्दी आपका जो आप आपका जानकारी डीसी साहब को या आपका सर्कुल सर्कुल ऑफिसर या गांव बूढ़ा या आपका जो भी आसपास में आपका जिसके जो व्यक्ति के साथ आपका संपर्क है उनके ज़रिए आप प्रशासन को दे दीजिए और उनको बोलिए कि GUWAHATI से हमको यहाँ से जाना है तो हमको ये सुविधा दिलवाइए। तो डीसी ऑफिस से हम लोग का लोकल जिला प्रशासन से हम लोग का डेली डेली या मतलब पूरा बातचीत होते रहता है, डाटा का आदान प्रदान हो रहा है। तो जैसा आपका सुविधा होगा, जैसे हम लोग का आपका यात्रा का प्लानिंग करेंगे, तुरंत आपको सूचना मिलेगी और आप GUWAHATI आ पाएंगे।
जी केडिया जी, आपको बहुत जल्द संपर्क करना होगा डीसी ऑफिस से या सर्कल अधिकारी के साथ, अपनी समस्या बता के आपका भी जो भी डॉक्यूमेंट है वहाँ पे देंगे तो GUWAHATI ऑफिस से ये आपको एक मैसेज जाएगा और आपकी यात्रा की तारीख घोषित हो जाएगी, क्योंकि 30 तारीख तक ये सुविधा उपलब्ध है।
उनको जितना है जल्दी देने से हम लोग।
बिल्कुल, आपको बहुत से जल्द से जल्द ये कदम उठाने होंगे। हमारे साथ CHANDANA BHUYAN जो एक साइकोथेरेपिस्ट है जुड़ी हुई है। चंदना, 35 दिन का लॉकडाउन है और आगे भी बढ़ेगा, कुल मिला के जो तीन, तीन तारीख तक तो लोगों को घर में रहना ही है। आप एक साइकोलॉजी को भी समझती है, साइकोथेरेपिस्ट है आप, लोगों की मानसिकता की बात करें तो किस तरह से उनको अपने, काफ़ी हद तक लोगों ने खुद को संभाला है सिचुएशन के साथ, लेकिन बहुत जगह से ऐसी खबरें आई कि लोग परेशान हो रहे हैं, प्रेशर बढ़ रहा है उनका, चिंतित है, क्या करना चाहिए उनको?
अ, जी देखिए, ये ऐसा एक सिचुएशन है जो अ, इससे पहले कभी नहीं हुआ। बहुत सारे जनरेशन के लिए ये बहुत नया चीज़ हो रहा है और जो हम टर्म यूज़ कर रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग, ये this is not the right term to use. What we are doing is physical distancing. Physically हम लोग एक दूसरे से दूर है, सोशली नहीं है, क्योंकि we are blessed with multimedia mobiles. हम लोग किसी भी तरीके से आज जुड़ सकते हैं, जैसे कि मैंने आज, मैं आज जुड़ी हुई हूँ, टेक्नोलॉजी इतना आगे बढ़ गया है। तो अ, जो इमोशन दिख रहे हैं अभी इस सिचुएशन में ड्यू टू फिजिकल डिस्टेंसिंग, वो सबसे ज्यादा दिख रहे हैं एंजाइटी, क्योंकि अ, ये जो सिचुएशन है लोगों के अंदर एक डर अ, बैठ गया है कि अ, कब मुझे इन्फेक्शन हो जाएगा, मुझे क्वारंटीन में जाना पड़ेगा, या तो you know corona means death. वो भी एक अ, सोच है जो सोच लोगों को हर वक्त डिस्टर्ब कर रहा है। हम ये नहीं बोल सकते कि लोगों का प्रॉब्लम नहीं बढ़ रहा है, क्योंकि हम जो साइकोलॉजिस्ट थेरेपिस्ट है, हम लोगों को काफी कॉल्स मिल रहे हैं रिगार्डिंग you know anxiety. जिन लोगों का ऑलरेडी एंजाइटी था उन लोगों का बढ़ गया है, जिन लोगों का ऑलरेडी डिप्रेशन, अंडरलाइंग डिप्रेशन था उन लोगों का बढ़ गया है। काफी लोग लोनली फील कर रहे हैं जो लोग अकेले रहते हैं। और अ, जैसे कि there is a lack of routine, जो एसेंशियल सर्विस प्रोवाइडर है वो लोग तो अपने काम से बाहर जा रहे हैं, लेकिन अ, जो लोग अंदर रहना पड़ रहा है जिन लोगों को, उन लोगों का जो स्ट्रक्चर है, जो रूटीन है नॉर्मली रहता था, वो बिगड़ गया है, जिसके वजह से भी वो लोग काफी लैक ऑफ कंट्रोल एक्सपीरियंस कर रहे हैं। तो ये सब हमें देखना ये पड़ेगा कि अ, डरना तो नॉर्मल है क्योंकि सिचुएशन ही ऐसा है, लेकिन ये डर अगर हर वक्त किसी को काबू कर रहा है तो हमें कुछ चेक पॉइंट्स, कुछ चेकिंग करना पड़ता है अपने इमोशंस को लेकर। सबसे पहले तो ये कर सकते हैं हम लोग कि नेम योर फीलिंग्स, आप कैसा फील कर रहे हो उनको नाम दीजिए। नॉर्मली हमारे सोसाइटी में ऐसा है कि if you are feeling weak, लोगों को बोलना नहीं चाहिए, ये गलत है। आप जो भी फील कर रहे हैं उनको नाम देना, अ, इसके बारे में बात करना जरूरी है। अगर कोई नहीं है बात करने के लिए तो आप लिखिए। अ, अ, मैंने पहले भी ये बोला था कि we can keep a worry window. Worry window मतलब अ, एक दिन में थर्टी मिनट्स के लिए एक टाइम रखिए आप, अ, कागज लीजिए, कलम लिखिए और अ, लीजिए, और आपका जो भी सोच, जो निगेटिव सोच आ रहे हैं, जो निगेटिव फीलिंग्स आ रहे हैं, जो एक्सपीरियंस आप कर रहे हो, इसके बारे में पूरी तरीके से लिख दीजिए। इससे काफी हद तक हमें सुकून मिलता है। और उसके अलावा आजकल काफी सारे माइंडफुलनेस मेडिटेशन का ऐप भी म, मिलता है, वो डाउनलोड करके हम लोग माइंडफुलनेस भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। हालांकि माइंडफुलनेस का मतलब ये नहीं है कि आप एक डेफिनेट टाइम के लिए, टाइम के लिए बैठकर आपको फोकस करके मेडिटेट करना है। ऐसा है कि you just be alive to your surrounding, जो भी आप काम कर रहे हो उसमें प्रेजेंट रहने की कोशिश कीजिए, इससे आपको वो सेंस ऑफ कंट्रोल भी मिल जाएगा।
जी हाँ बिल्कुल Chandana Bhuyan, आपने जो बताया वो बहुत ही कारगर साबित होगा।
और, अ, हम्म।
रवि जी, वो पहली बार शायद ये बात सामने आई कि हम सिर्फ ना पढ़ने पढ़ पढ़ना तो है ही, अपनी दिनचर्या को भी लिखे। इस डायरी लिखने की एक अच्छी जो आदत बिल्ड हो सकती है। हम इस पर बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ DIBRUGARH से हमारे अपर असम के ब्यूरो चीफ रिपुंजय दास हमारे साथ जुड़े हुए हैं। रिपुंजय, कैसी स्थिति है? पैंतीसवां दिन है लॉकडाउन का और ASTC बस ASTC ने एक अच्छी पहल की है। आ, कैसा सर्विस लोगों को मिल रहा है खासकर DIBRUGARH में?
रंजीत, देखिए इस वक्त हम उपस्थित हैं DIBRUGARH के ASTC बस स्टेशन जो है, जहां की आप देख सकते हैं कि यहाँ कुछ लोग आए हुए हैं जो राज्य के विभिन्न स्थानों में फंसे हुए थे, विभिन्न स्थानों में जाना चाहते हैं और यहाँ जो व्यवस्था प्रशासन की तरफ से जो की गई है उसका एक नजरिया भी हम दिखाना चाहेंगे कि पुलिस की उचित व्यवस्था की गई ताकि कोई गड़बड़ी ना हो। आ, मैं कैमरा पर्सन से अनुरोध करूंगा कि वो अंदर का भी एक दृश्य दिखाए जहां की स्वास्थ्य कर्मी भी तैनात है और यहाँ लोग जो है प्रशासन जो ये पूरी व्यवस्था जो है रंजीत, ये प्रशासन केवल ए, प्रशासन के द्वारा नहीं, यहाँ के कुछ एनजीओज भी आगे आए हैं जो कि लोगों को मदद कर रहे हैं। जो फंसे हुए लोग हैं DIBRUGARH में आके फंस गए थे किसी वजह से और यहाँ से अभी निकलना चाहते हैं, उनको ये सुविधा दी गई है और वो सुविधा आ, का ये सुविधा का लाभ उठा रहे हैं। तो इस वक्त रंजीत हमारे साथ उपस्थित है यहाँ के एक ASTC के एक कर्मचारी। আজি কিমানখন বাছ গৈছে আৰু কিমানখন বাছ যাব এতিয়া, কিমান ডাটাটো কি আজি?
আজি মোৰ ৰাতিপুৱাৰ পৰা দুটা বজালৈকে দহখন গাড়ী গৈছে। দহখন গাড়ীৰ ভিতৰত এখন মাজুলী, এখন আপোনাৰ চৰাইদেউ আৰু আপোনাৰ নগাঁও গৈছে চাৰিখন গাড়ী, তেজপুৰ গৈছে তিনিখন গাড়ী। হা, total passenger two hundred four গৈছে।
বিশ্বনাথ চাৰিআলি এখন গৈছে।
বিশ্বনাথ চাৰিআলি এখন গৈছে।
আৰু এতিয়া এতিয়া সন্ধিয়া আৰু কিমান যাব গাড়ী?
সন্ধিয়া টুৱেণ্টি ছেভেন গাড়ী যাব কামৰূপ মেট্ৰ'লৈ।
আচ্ছা, ইয়াত যিখিনি ব্যৱস্থা কৰা হৈছে আপোনালোকৰ মানে প্ৰশাসনৰ পৰা পেচেঞ্জাৰৰ কিছুমান কমপ্লেইন আহিছে নেকি তেনেকুৱা ধৰণৰ?
কোনো ধৰণৰ পেচেঞ্জাৰৰ কমপ্লেইন অহা নাই। আমি পেচেঞ্জাৰক পানী বটল এটা, পেকেট ফুড এটা আৰু বিস্কুট এপেকেট দিছোঁ প্ৰত্যেকজন পেচেঞ্জাৰকে। অঁ, যিহেতু ৰাস্তাত তেওঁলোকে খোলা নাপাব পাৰে, সেইটো কাৰণে দিছোঁ আমি।
वाह,
रिपुंजय, मैं आपको थोड़ी थोड़ी देर के लिए रोकना चाहूँगा।
तो जैसा कि रंजीत आपने सुना कि पैसेंजरों को ताकि
रिपुंजय रिपुंजय थोड़ी देर के लिए रोकना चाहूँगा। एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उनसे बात करने के बाद आप आपके पास फिर आएंगे। आप कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं और क्या सवाल है आपका,
सर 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 मैं राकेश कुमार बोल रहा हूँ भरलूमुख से बोल रहा हूँ।
क्या पूछना चाहते हैं आप?
सर सर मैं GUWAHATI में फंस गया हूँ होजाई में मतलब जाना चाहता हूँ घर जाना चाहता हूँ।
आपने 104 में रजिस्ट्रेशन किया हुआ है?
नहीं वन ज़ीरो मैं मैं ना फोर में ना लगा रहा था नंबर ले, लेकिन जो नहीं लग रहा था।
अभी आप कहाँ में हैं?
मैं सर भरलूमुख में हूँ अभी।
आप भरलमुख से आप कहाँ जाने चाह जाना है आपको?
होजाई होजाई जाना चाहते हैं।
होजाई।
104 में उन्होंने कोशिश की थी, नंबर नहीं लगा।
सर हो जाएगी हो जाएगी।
अभी क्या कर सकते हैं?
तो हाँ हाँ हाँ।
आप लाइन पे बने रहिए। हमारे पास हमारे साथ ASHOK BHATTARAI ASTC के चेयरमैन जुड़े हुए हैं हमारे साथ, वो आपको बताएंगे क्या करना है।
आप भरलमुख थाना या पास में आपको सर्कल ऑफिसर या कोई भी प्रशासन का व्यक्ति या हम लोग का ASTC का व्यक्ति या असम परिवहन विभाग का कोई भी डीटीओ या एमवीआई ऐसे कोई भी व्यक्ति अगर आपको मिलते हैं तो उनसे संपर्क करिए और आज डिस्कशन का बात बोलिए, हम मेरा बात भी बोलिए, सरकार का बात बोलिए, तो उन्होंने आपको आपका जहाँ भी जाना है वो सुविधा सुविधा आपको मिल जाएगा।
हाँ।
आप थाना से या ऐसे पहल करिए, आपको हो जाएगा।
जी हाँ, राजेश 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 कुमार जो राजेश कुमार ASHOK जी का कहना है कि आप आपके लिए शायद भरलूमुख में तो सबसे सुविधा होगी, आप पुलिस स्टेशन जाइए,
राकेश कुमार सर।
हाँ हाँ
उनको अपनी बात बताइए और ये बताइए कि ASTC के चेयरमैन ने कहा है कि आपके द्वारा मुझे सहायता मिल सकता है, तो आप सीधे संपर्क कर सकते हैं।
हाँ भेजा है हाँ।
एक कॉलर और हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप कौन है, कहाँ से हैं और क्या जानना चाहते हैं? जो उनका संपर्क कट गया है। हम रिपुंजय के पास DIBRUGARH से जो, जो फिर से जुड़ रहे हैं। रिपुंजय, क्या कितने लोग आज वहां से वहां पहुंचे हैं और कितने लोग दूसरे जिले में जाने के लिए तैयार हैं?
हाँ रंजीत, जैसा कि आपने कहा कि अभी सुबह के समय 200 के आसपास लोग यहाँ से विभिन्न स्थानों के लिए चले गए हैं, तकरीबन 16 बसेस में। केवल GUWAHATI नहीं, बहुत सारे जैसे तेजपुर, चराईदेव, माजुली, अन्य अन्य स्थानों पे अभी भी शाम को उसी लगभग उसी मात्रा में लोग यहाँ में जाए, जिसकी पूरी व्यवस्था कर रहे हैं। और जैसा कि रंजीत मैंने कहा, यहाँ जो व्यवस्था को कर रहे हैं वो प्रशासन और यहाँ के कुछ लोग जो है एनजीओ से उनकी मदद से किया जा रहा है। हम इस वक्त जुड़ना चाहेंगे थोड़े सारे DIBRUGARH में रोटरी क्लब के लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो पानी और जो अन्य अन्य सुविधाएं आप लोग मुहैया कर रहे हैं पैसेंजर्स के लिए, इसके बारे में थोड़ा और बताइए।
आज हमें पता चला कि यहाँ से जो स्टैंडर्ड पैसेंजर है उनको भेजा जा रहा है तो उन उन लोगों के लिए पानी की ज़रूरत है। तो उस हिसाब से हम लोग आज 500 बॉटल पानी का यहाँ पे प्रावधान किए हैं ताकि जो लोग जा रहे हैं उनको ये पानी दिया जा सके।
और आने वाले दिनों में और क्या प्लान है, ऐसा कुछ प्रशासन को आप लोग क्या मदद करेंगे?
ना, ऐसा है कि प्रशासन जो भी हमें कहेगा, प्रशासन की जो भी डिमांड है, अगर और एज ए रोटरी क्लब हम अगर उसको फुलफिल कर सकते हैं किसी तरीके से भी, तो हम ज़रूर करेंगे। और आने वाले समय में जैसे हम प्रशासन को रोटरी क्लब अपने तरफ से हैंड सैनिटाइजर और साबुन और मास्क वो भी देने की हमारी तरफ से इरादा है।
जी हाँ, धन्यवाद रंजीत। हमारे साथ और एक व्यक्ति है DIBRUGARH के एक सीनियर जर्नलिस्ट अनिल पोद्दार, वो लगभग पूरी मामले पर नजर बने हुए हैं। तो क्या देखते हैं आपके अनुसार के ये पूरा जो सिस्टम किया गया है ये पूरा ठीक ठाक काम कर रहा है?
बिल्कुल, ये बहुत ही सोची समझी एक रणनीति के तहत किया गया है, मैं समझता हूँ, और काफ़ी एक तरीके से लोग जा रहे हैं और आ भी रहे हैं और उनको सब सभी तरह की व्यवस्था जो की जा रही है, उनको खाने पीने की हो या उनको यहाँ पे रुकने की हो या फिर उनको आने के बाद जो एक क्वारंटाइन का जो उनको नोटिस दिया जा रहा है, एक इन्फॉर्मेशन भी उनको दिया जा रहा है, ये सारी व्यवस्था यहाँ पे की गई है। तो मैं समझता हूँ ये एक बहुत ही सुंदर ढंग से प्रशासन इसको नियंत्रण कर रहा है। और भी जो लॉकडाउन के समय लोगों को जो असुविधा हो रही है, जिस भी तरह की असुविधा हो रही है, उसको भी एड्रेस करने की प्रशासन रोज अलग अलग रणनीति बना रहे हैं और उन्होंने अभी तक जो है
रिपुंजय, मैं एक बार फिर आपको रोकना चाहूँगा, एक कॉलर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जी, आप कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं और क्या जानना चाहते हैं? हमारे साथ एक कॉलर जुड़ चुके हैं, आप कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं और क्या जानना चाहते हैं?
हेलो,
हाँ जी, हम सुन रहे हैं आपको। आप कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं?
हम राजेश सिंह बोल रहे हैं, आपका आठ गाँव सती जयमती रोड से बोल रहे हैं, GUWAHATI.
GUWAHATI से बोल रहे हैं, बोलिए।
हाँ, आपका जैसे कि हमारा लड़का वो चेन्नई में मतलब आपका होटल मैनेजमेंट का कोर्स करने के लिए गया था, तो वही जैसे कि मतलब लॉकडाउन में रह गया है, तो उसको लाना है तो क्या, क्या करना पड़ेगा?
हाँ, चेन्नई।
चेन्नई से अभी तो अभी इसके लिए इंटरेस्टेड।
अ, फिलहाल तो अ, ए, ए, मैं आपके सवाल का जवाब दूं, हमारे साथ ASTC के अध्यक्ष ASHOK BHATTARAI जुड़े हुए हैं, वो शायद बेहतर जवाब दे पाएंगे। क्या कहेंगे, उनका बेटा चेन्नई में फंसा।
हाँ, अभी, अभी जो चेन्नई, चेन्नई, गुजरात या महाराष्ट्र ऐसे जो भी काफ़ी मतलब दूर के राज्यों में फंसे हुए आदमी के लिए गवर्नमेंट अभी सोच रही है कि इसे क्या किया जाए।
हाँ, हाँ, ठीक है जी।
अभी फ़िलहाल तो कोई नतीजे पे हम लोग पहुंच नहीं रहे हैं, क्या कि अभी तो लॉकडाउन के स्थिति में रेल नहीं चल रहे, फ्लाइट भी नहीं है, तो फिर आप लोग को वहाँ से बाई रोड लाने के लिए काफ़ी लंबा जर्नी हो जाता है, तो ये इतना सुविधाजनक नहीं है। तो देखते हैं, अब आज असम सरकार का कैबिनेट का मीटिंग था, उसके बाद अगर कुछ नतीजा निकलता है तो फिर देखते हैं। आशा करिए कि जल्दी आपका समस्या समाधान होगा।
जी हाँ, आप उम्मीद कर सकते हैं क्योंकि राजस्थान के कोटा से छात्रों को लाया गया है। स्थिति अभी असम मंत्रिमंडल मंत्रिमंडल की बैठक जारी है और वहाँ पे शायद कुछ नतीजे आएंगे। आपके लिए निश्चित तौर पर सकारात्मक नतीजे ही आने चाहिए क्योंकि एक साथ तो सबको नहीं ला सकते। वहाँ अगर छात्रों का समूह है तो निजी व्यवस्था पे आएंगे और असम सरकार इसमें ज़रूर मदद करेगी, लेकिन थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा आपको। और एक कॉलर हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जी, आपका नाम बताइए, कहाँ से बोल रहे हैं और क्या जानना चाहते हैं आप?
हेलो।
हाँ जी, आप कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं?
मेरा नाम है मेरा नाम है शंकर मालाकार।
जी।
मैं अभी दीमापुर से बोल रहा हूँ, नागालैंड।
जी।
मेरा घर है JORHAT, ASSAM में।
जी। जी जी, सवाल कीजिए।
पहला वाला लॉकडाउन में दीमापुर में ही था, अभी सेकंड लॉकडाउन है, अभी भी दीमापुर में हूँ, मैं घर में जाने नहीं सक रहा हूँ ना, तो बहुत प्रॉब्लम है ना, घर में जाना है मेरे को।
हाँ, तो
जी हाँ, ऐसे समस्या बहुत से लोगों को है और असम सरकार इस पर भी विचार कर रही है क्योंकि नॉर्थ ईस्टर्न राज्यों में जो फंसे हुए हैं भट्ट जी, उनको उनको लाने में शायद दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
हाँ हाँ।
क्या कहेंगे रवि जी?
और नहीं, मुझे लगता है कि उनको वहाँ पर डीसी ऑफिस से संपर्क करना चाहिए।
ना, इंटर स्टेट हो गया तो इसलिए। तो फिर अभी इंटर स्टेट जो भी है नॉर्थ ईस्ट का भी, तो ये मसला हम लोग डिस्कशन करेंगे और देखेंगे इसे कैसे क्या किया जाए।
हाँ।
फ़िलहाल तो अभी दीमापुर से लाने का तो इंडिविजुअल को लाने का ऐसा कुछ सुविधा तो अभी फ़िलहाल नहीं है। तो फिर देखते हैं हम लोग क्या कर पाते हैं। हम लोग जुटे हैं, जितना जल्दी हो अपना नागरिकों का जो भी असुविधा है वो हम लोग समाधान कर पाए।
जी हाँ, और एक कॉलर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे बात करने के बाद मैं आपसे एक सवाल करने वाला हूँ। आप कौन बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं और क्या जानना चाहते हैं?
हाँ सर, मैं राजेंद्र जी बोल रहे हैं, दीपू कार्बी से।
जी जी, सवाल कीजिए।
हाँ सर, मैं राजेंद्र जी राजेंद्र जी बोल रहे हैं दीपू से, दीपू कार्बी से बोल रहे हैं।
हाँ हाँ, क्या जानना चाहते हैं आप?
हाँ बोलिए।
सर हमको GUWAHATI जाना है सर।
दीफू से आपने 104 में रजिस्ट्रेशन किया था?
जी जी, मैं रजिस्ट्रेशन किया था, लेकिन हमारे दीपू से कोई सुविधा उसका नहीं है सर, उसका कोई डाटा नहीं मिल रहा है दीपू से।
नहीं, आपको आपका आपका जो मोबाइल में मोबाइल से आपने रजिस्ट्रेशन किया था वो मोबाइल में कोई एसएमएस?
हाँ जी जी, मैं one one zero one फ़ोन में मैं कॉल कर चुका हूँ, बोला कि डिपू से आपका कोई
नहीं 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 हम वो हम लोग ने वो समझ लिया आपका प्रॉब्लम। आपका मोबाइल में कोई एसएमएस आया कि नहीं, आपने देखा कि नहीं उसको? एसएमएस कोई आप
नहीं सर, एसएमएस तो नहीं है सर, हम देखे भी नहीं एसएमएस।
आपने देखा है, चेक किया है?
नहीं सर, नहीं नहीं, एसएमएस नहीं देखे, लेकिन उधर से
नहीं, आपको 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 आपने अगर 104 में वैलिड रजिस्ट्रेशन किया है तो वो 104 में रजिस्ट्रेशन 23 अप्रैल तक ही था।
जी
आपने किया अगर है तो फिर आपका मोबाइल में एसएमएस आपको मिल चुका होगा, तो फिर उस हिसाब से आपको जर्नी करना था या करना होगा। तो आपको पहले एसएमएस है कि नहीं वो देखिए, अगर नहीं है तो फिर आप आपका पास का जैसे हम लोग ने बातचीत हम लोग में बोल रहे हैं कि आपका पास में थाना प्रभारी या सर्कुल ऑफिसर या डीसी का कोई मजिस्ट्रेट, जो भी व्यक्ति आपको मिले उनको बोल के फिर आपका डाटा GUWAHATI भेजिए ताकि आपका जर्नी हम लोग प्लान कर सके।
जी
कुल मिला के स्थिति यह है, आप मैं आपसे मैं राजेंद्र जी, कुल मिला के स्थिति यह है कि 23 तारीख तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है।
अच्छा जी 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 सर।
अगर आप करते तो आपके पास मैसेज ज़रूर आता, लेकिन अभी चूंकि आपको सफ़र करना है इसके लिए एक ही उपाय है, आप, आप जो है पास के पुलिस स्टेशन में जाइए या मजिस्ट्रेट के पास जाइए और बताइए उनको, तो वो व्यवस्था कर देंगे। यही अब सुविधा रह गई है। CHANDana BHUYAN हमारे साथ जुड़ी हुई है। चंदना जी, आपने कॉलरों को सुना, सब बहुत सारी समस्या हैं, कोई आना चाहता है, कोई जाना चाहता है, नहीं जा पा रहे हैं और ये मतलब एक महीना से ज़्यादा हो गया है। तो आप ऐसे लोगों को क्या सलाह देंगे कि मान लीजिए किसी ने 104 में एप्लीकेशन एप्लीकेशन दिया था रजिस्ट्रेशन के लिए, लेकिन उनका नहीं हुआ, अब ऐसे में वो लोग थोड़ा घबरा भी रहे, क्या संदेश देंगे उनको?
जी। जी देखिए, ऐसे सिचुएशन में ऐसा हो रहा है कि हम सब लोगों का कुछ फ्रस्ट्रेशन टॉलरेंस लेवल रहता है और ऐसे जब ऐसे सिचुएशन में आ जाते हैं लोग, ऑब्वियस है उन लोगों का फ्रस्ट्रेशन टॉलरेंस लेवल वो लिमिट क्रॉस कर गया होगा और लोग काफी फ्रस्ट्रेटेड होंगे। ऐसे सिचुएशन में हमारे हाथ में कुछ ऐसा है, हमें ये सोचना है कि जो चीज हमारे कंट्रोल में नहीं है उसको लेकर हम कुछ नहीं कर पा रहे, तो हमें ये देखना है कि क्या हमारे कंट्रोल में है, वो देखना बहुत जरूरी है।
यस।
और ऐसा है कि अगर आप रेस्टलेस हो, आप अगर काफी एंजाइटी से गुजर रहे हो, तो आपके कंट्रोल में जो चीज है वो रह के भी दिखाई नहीं दे सकते। इसीलिए हम लोग, हम सारे साइकोलॉजिस्ट और थेरेपिस्ट बार-बार बोल रहे हैं कि आप लोग माइंडफुलनेस प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि you know उसी, उसी वजह, उसी तरीके से हम इस बार मतलब इस टाइम पे हमारे रैशनल माइंड को यूटिलाइज कर पाएंगे, क्योंकि हमारे जो इरेशनल माइंड है वो हमेशा टेक ओवर कर लेते हैं हमारे रैशनल थिंकिंग को। तो हम लोगों के सामने अगर कोई उपाय है भी या फिर उपाय नहीं है, पेशेंस रखना है, वो भी हम नहीं कर पाते अगर हम लोग कॉन्टिन्यूअस ऐसे ही इरेशनल स्टेट ऑफ माइंड में रहेंगे तो, इमोशनल रहेंगे तो। तो अपने इमोशनल इमोशन को रेगुलेट करने के लिए कुछ सुविधाएं हैं, कुछ टेक्निक्स है जो हम लोग यूज करते हैं। अगर आप अपनी तरफ से नहीं कर पा रहे हैं तो जैसे कि गवर्नमेंट ने काफी सारे क्राइसिस कंसल्टेशन के लिए, फ्री कंसल्टेशन के लिए you know helpline शुरू किया है, जीएमसी के तरफ से है, असम पुलिस के तरफ से है, या इनफैक्ट धारा हेल्पलाइन बोल के एक हेल्पलाइन है जो इंटरनेशनल लेवल के लिए भी हर कोई, कोई भी कहीं से भी कांटेक्ट कर सकते हैं ये सारे हेल्पलाइन पे।
कुल मिला के आप ये कह रहे हैं कि मन को स्थिर रखना है और मेडि मेडिटेशन जैसे कार्य करने हैं।
हाँ। अब
मैं आपसे जुड़ूंगा, हमारे साथ ASHOK BHATTARAI जुड़े हुए हैं।
हाँ।
यहाँ पे ये सवाल ये भी आता है कि ठीक है, दूसरे राज्यों से अभी हम किसी को नहीं ला सकते इंटर डिस्ट्रिक्ट की बात, लेकिन बराक घाटी से जब हम मेघालय से होकर गुजर के यहाँ आ रहे हैं तो मे-, मेघालय में रहने वाले लोगों को क्या बीच में उनको पिकअप नहीं किया जा सकता?
जी।
नहीं, अभी अभी का जो सर्विस चल रहा है ये है मेघालय में हम लोग का बस कहीं रुकेगा नहीं, मेघालय में नहीं रुकेगा, सिर्फ मेघालय से ट्रेवल करके आएगा।
अच्छा
तो वहाँ में कोई बस से बस में आएगा भी नहीं, बस से कोई उतरेगा भी नहीं, वहाँ से स्लिप गुजर के आएगा, स्लिप ट्रेवल करके आएगा।
जी,
तो ये इंटर स्टेट नहीं, ये ओनली इंटर मतलब इंटर स्टेट है, ये मतलब क्या इंटर डिस्ट्रिक्ट है, इंटर स्टेट नहीं।
डिस्ट्रिक्ट है
तो फिर फिलहाल वो चीज़ हम लोग ने किया नहीं, देखते हैं अब कैसे प्लानिंग होगा। जल्दी अगर नॉर्थ ईस्ट में ये हम लोग कर पाए तो काफ़ी लोगों को राहत मिलेगी। तो फिर इस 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 सिलसिले में एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, ये जो ऑपरेशन है ये इतना मतलब वास्ट है कि मान लीजिए कि कोई GUWAHATI मान लीजिए मतलब नूनमाटी में रहता है, तो फिर उसको जाना है ISBT से उठ के DIBRUGARH, फिर वो नूनमाटी से उनको सिटी बस से हम लोग ISBT तक लाते हैं, फिर ISBT से उनको अपना बस से ASTC का बस से वो जा पाते हैं DIBRUGARH तक, फिर DIBRUGARH से उनको उनका गांव अगर 20-25 किलोमीटर कहीं अंदर में है, फिर वहाँ से वहाँ तक पहुँचाने का काम local administration, local transport officer सब मिल के, पुलिस प्रशासन सब मिल के कर रहे हैं। तो इतना सुंदर तरीके से ये हुआ हो रहा है। और रंजीत जी, इसमें और एक चीज़ मुझे लगता है कि जो भी हम लोग ने लास्ट तीन चार एक हफ्ता के अंदर में जो देखा दिल्ली मुंबई में, जैसे आपका गाड़ी चलेगा बोल के जितना आदमी
हम्म
जी।
उभर पड़े थे और सोशल डिस्टेंसिंग या फिजिकल डिस्टेंसिंग का कोई ख्याल नहीं रखा गया, जैसा एक स्थिति हुआ, तो मुझे लगता है कि हम लोग का ऑफिसर लोगों ने, हम लोग का सारा आदमी ने, अपना अपना पैसेंजर लोग या अपना असम का पब्लिक ने इतना सहयोग किया, ऐसा कुछ भी स्थिति नहीं हुआ सुंदर तरीके से।
जी हाँ, सहयोग तो किया है, मैं, मैं आपको रोक, रोक रहा हूँ, सहयोग तो किया है, लेकिन JORHAT से जो खबर है वो इतनी अच्छी नहीं है। अ, निमाटी निमाटी घाट तक, JORHAT शहर से निमाटी घाट तक पहुंचाने के लिए जो ऑटो या मैजिक की व्यवस्था की गई थी वो फ्री ऑफ कॉस्ट था, लेकिन जो जो रिपोर्ट आई है टेम्पो वाले यात्रियों से दो सौ दो सौ रुपये ले रहे हैं।
हाँ।
यात्रियों ने क्या कहा था आपको सुनाते हैं, फिर इस पर चर्चा करेंगे।
পৰা পাৰ্মিশ্যন লৈছোঁ পাৰ্মিশ্যন লৈ পেলাই আমাক গাড়ী দিছে হেৰিয়ৰ বৰুৱা চাৰিআলিৰ পৰা আমি তাত আহি উঠিছোঁ। ইয়াত আহি পেলাই আমাক দুশ দুশকৈ লাগে বুলি কৈ আমাক দুশ দুশ টকা লৈছে আমাৰ পৰা।
গাড়ী আমাক টাটা মেজিক দিছিলে সেইখনত আমাৰ মেজিকখনৰ ড্ৰাইভাৰজনে আমাক দুশ টকাকৈ দুশ টকাকৈ দিব লাগিব বুলি কৈছে। আৰু সিমানকৈতো নহয়েই জিলা প্ৰশাসনেতো আমাক বহুত সুবিধা কৰি দিছে আমাক ইমান পইচা ল'বলৈতো দিয়া নাই। আৰু গাড়ীখনৰ নাম্বাৰটো হৈছে A S zero' three A C seven double zero' two.
কিমানকৈ লৈছে আপোনাৰ ভাড়া?
দুশ টকা লৈছে।
কেইজন আহিছে আপোনাৰ টেম্পুত?
আমি পাঁচজন আহিছোঁ।
तो जो JORHAT शहर से निमाटी घाट तक की दूरी जो है बारह, लगभग बारह किलोमीटर है और ये फ्री सर्विस थी आप लोगों की ओर से, लेकिन
ये हाँ
नहीं, लेकिन एक नोटिस बार बार दिखाया जा रहा है ना, वो अभी स्क्रीन पर आ रहा था, पेड सर्विस, चार व्हीकल
पैसे वसूले गए। नहीं, पेड पेड सर्विस शायद मा, माजुली जाने के लिए निमाटी घाट से auto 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 free था शायद।
paid service.
नहीं मतलब हाँ जो भी ज़्यादातर तो फ्री था। अब ये अगर कोई स्पेशल केस है जहाँ की दूसरा कुछ नहीं था, इसलिए शायद प्रशासन ने अगर कुछ अलाउ करके रखा है तो फिर हो, मुझे पता नहीं है, तो थोड़ा देखना पड़ेगा ये मैंने पार्टिकुलर केस को ये क्या हुआ है। इसमें आ, हमको जो लगता है ज़्यादातर स्थिति में फ्री सर्विस है।
जी।
यहाँ में अगर कोई वजह से अगर कुछ हुआ है, ये चीज़ थोड़ा इंक्वायरी करके इसको देखना पड़ेगा और इसको ठीक करना पड़ेगा। अगर ये फ्री सर्विस होने के बावजूद अगर ये किसी ने ये बदमाशी किया, मतलब क्या है,
और और ये जो ये जो स्क्रीन पे दिख रहा है सर, ये पेड सर्विस हमारे JORHAT के जो रिपोर्टर है उन्होंने जो जानकारी दी इसके अनुसार ऑटो वालों ने खुद लिखा था इस पे।
हाँ ये ये जो लिखा नोटिस जो दिख रहा है ये कितना ऑथेंटिक है, ये सही है कि नहीं, ये प्रशासन ने अलाउ किया हुआ कि नहीं, कैसा चीज़ है, इसको थोड़ा देख के उसके बाद ही इसके ऊपर कोई बात बोल पाएंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल लगता है ये क्या चीज़ है, इसको थोड़ा इंक्वायरी करना ज़रूरी है।
इंक्वायरी करना पड़ेगा। हम कार्यक्रम के बिल्कुल अंतिम छोर में हैं।
हालांकि ये इतना बड़ा इशू भी नहीं है। अब GUWAHATI से अगर वो वहाँ तक पहुँच गए हैं, लेकिन अगर वो गलत गलत ढंग से लिया है तो उस पर कार्रवाई होनी चाहिए इस तरह से।
हाँ हाँ। तो काफ़ी ख़राब चीज़ है। हाँ हाँ।
आ, लेकिन ये इतना बड़ा इशू मुझे नहीं लगता है कि है, इसलिए कि इस संकट की स्थिति में जिस ढंग से लोगों की बिना कैओस हुई व्यवस्था हुई है, आप बॉम्बे में देखिए, दिल्ली में देखिए क्या हालत हुई, तो इतना सिस्टमेटिक ढंग से ये पूरी व्यवस्था हुई है कि कहीं भी उस तरह का शोर गुल नहीं।
हाँ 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 हम्म। हाँ।
वही लोग जा रहे हैं जिनके पास ई पास आ गया है। माने ये देखिए कि असम के लोग कितना नियम को फॉलो कर रहे हैं।
हाँ हाँ ये सचमुच काबिल तारीफ़ है। और जितना भी प्रशासन के लोग, जितना भी ऑफिसर कर्मचारी इसमें जुड़े हुए हैं, हम लोग सभी को हम लोग धन्यवाद देते हैं।
जी।
उनका ये सराहनीय जो उन्होंने जो करके दिखाया है, और आगे भी तीन चार दिन का जो काम है, हम लोग हम लोग सोचते हैं कि आशा रखते हैं आने वाला दिन में भी अपना काम सुचारू रूप से संपूर्ण होगा, अपना सर्विस जो है सभी पब्लिक को मिल मिलने में संभव होगा।
मिलेगा। जी हाँ, बिल्कुल, हम कार्यक्रम के अंतिम छोर में हैं। CHANDANA BHUYAN हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और आपने जो परामर्श दिया है निश्चित तौर पर ये लोगों को जो घर में बंद है उनके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा और हम भी यही कोशिश करेंगे कि हम भी स्ट्रेस में हैं कहीं ना कहीं। रवि जी, कार्यक्रम में शामिल होने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ASHOK जी, आप हमारे कार्यक्रम में शामिल हुए और आपने जो जानकारियाँ साझा की। मैं अंतिम, अंतिम एक सवाल पूछना चाहता हूँ, जिनके जिन जो रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाए थे, क्या वो करा पाएंगे अभी संक्षेप में?
अभी पहले जो फोर्टी वन थाउजेंड का जो रजिस्ट्रेशन हुआ है, इनको पहले हम लोग पहुंचाते हैं उनका गंतव्य स्थल, उसके बाद में फिर सोचा जाएगा।
उसके बाद फिर से नए सिरे से सोचा जाएगा। जी हाँ, बहुत
और उसके बीच में जो भी एक दो इशू जो अभी आया है तो हम लोग ने उनको बोला है कि अपना करीबी सर्कल ऑफिसर या गाँव बूढ़ा या जो पुलिस प्रशासन या डिस्ट्रिक्ट
संपर्क में रहा।
उनसे संपर्क, संपर्क, संपर्क करना है।
मजिस्ट्रेट से मिलके, हाँ।
जी हाँ, बिल्कुल। कार्यक्रम में शामिल होने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मुद्दे में हम आप बात कर रहे थे, असम सरकार ने जो पहल की है, एक तो हेल्थ सेक्टर में क-, ब-, कहना ही नहीं है कि किस तरह से काम किया जा रहा है, और दूसरा परिवहन विभाग की जो, जो टीम है, डेडिकेटेड टीम है, दिन रात मेहनत कर रही है आपकी सुविधा के लिए। सिर्फ आपको ये करना है, अगर आपको ट्रैवल नहीं करना है तो इसकी, इसकी सूचना एसएमएस के जरिए दीजिए जल्द से जल्द, ताकि दूसरे लोगों को सुविधा मिल सके। मुद्दा में इतना ही, धन्यवाद।